दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। आइए जानते हैं आखिर क्यों आधी रात को हमें आज़ादी मिली। 15 अगस्त 1947 की आधी रात को जब देश के ज़्यादातर लोग सो रहे थे, भारत अपनी आज़ादी की कहानी लिख रहा था। हजारों लाखों लोगों के योगदान की वजह से भारत 200 साल की गुलामी से इस दिन आज़ाद हुआ। 15 अगस्त 2024 को देश 78वां स्वतंत्रता दिवस मनाएगा। ऐसे में लोगों का ये जानना जरूरी है कि अंग्रेजी हुकूमत ने भारत को आज़ादी देने के लिए 15 अगस्त की ही तारीख क्यों चुनी। इसके अलावा ये भी जानना जरूरी है कि देश की आज़ादी की घोषणा आधी रात को क्यों हुई। दरअसल जब भारत अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद हुआ तो उस वक्त लॉर्ड माउंटबेटन वायसराय और गवर्नर जनरल थे। माउंटबेटन लक में विश्वास रखते थे। उनका मानना था कि 15 अगस्त की तारीख उनके लिए लकी है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसी तारीख को यानी 15 अगस्त 1945 को जापानी सेना ने आत्मसमर्पण किया था। माउंटबेटन उस वक्त अलाइड फोर्सेस के कमांडर थे। उन्हें इस जीत के हीरोज में गिना जाता है। यही वजह है कि जब भारत को आज़ादी देने की बात की गई तो माउंटबेटन ने 15 अगस्त की तारीख चुनी। आधी रात को आज़ादी देने के पीछे कई कारण थे। इसमें से एक कारण था पाकिस्तान और भारत का बंटवारा। दरअसल उस दौर के बड़े नेताओं और अंग्रेजी हुकूमत को डर था कि अगर दिन में आज़ादी दी गई और भारत पाकिस्तान का बंटवारा किया गया तो इससे दंगे भड़क सकते हैं और कानून व्यवस्था को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। इसी वजह से आज़ादी के लिए आधी रात का समय चुना गया। वहीं दूसरा तर्क ये दिया जाता है कि पाकिस्तान को भारत से एक दिन पहले यानी 14 अगस्त को आज़ादी मिली। वाइसराय लॉर्ड माउंटबेटन को 14 अगस्त को ही पाकिस्तान में स्थानांतरण के लिए कराची जाना था और देर रात भारत वापस लौटना था। यही वजह है कि फैसला किया गया कि भारत को आज़ादी आधी रात को ही दे दी जाएगी। लेकिन तथ्य बताते हैं कि ब्रिटिश सरकार ने ऐलान किया था कि पाकिस्तान और भारत दोनों एक ही समय यानी 15 अगस्त 1947 को ज़ीरो आवर पर स्वतंत्र होंगे। यही वजह है कि आधी रात को नई दिल्ली में भारत की स्वतंत्रता का ऐलान हुआ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर करें और अगर चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।